लायिट हमने है उफ कर दिया है है और इसको हम जैसे ही जला रहे हैं यहां पर दोस्तो यहां पर यह दो न२व लायिट हमारी टो TOMAT कर रही के था। तो दोस्तो आज की इस वीडियों हमें बात करेंगे यह हमारे पास सबदेंगे और पाइप और यह है 2000 mh की बैटरी और यह है एक हीट सिंग जो बहुत ही बढ़िया है और दो है हमारे पास लाइट जिसका एक नाम है मोदी और दूसरी है हमारी I love you के नाम से दोसतोल यह चार पाइप के छोटी चोटी चोटी टकड़ी है और यहें दो पाइप की कट ली थी स्विच के अंदर हमीनी सवी यहँ और यहां पर एक रिजिस्टैं लेंगे और शुयाह लेंगे और दोस्तों यह है डाउट जिसकी वैल्यू है चार हजार साथ तो बीडियो को करते हैं दोस्तों स्टार्ट इसको करते हैं सभी समान को साइड में तो हम सबसे पहले यह जो हीट्सिंग है और यह जो हमारी दो पत्ती है चार वुल्ट वाली इनको इस पर लगाकर अभी पेच इसके कसल यह और फिटिंग भी बहुत भठी बढ़िया बहत्रिन लग रही है आप हमें क्या करना यह यह पर यहां इसकी हमें कनेक्शन करने तो यह में हाँ यूस करूंग वायर दूस्तों यह टैन वायर है अब इस में से हमें तीन वायर लेने होंगे वह मैं के लिए बता दूंगा और अब करते हैं इसके connection तो सबसे पहले हम एक लाल तार लेंगे जो हमारा पिलस की लेक पर हमने लगा दिया है और दूसरी लाइट का ये भी पिलस है दोस्तों ये कम लाल तार है इसको नारंगी भी बोल सकते हैं और मैं लूँगा एक छोटा सटोगड़ा और दूसरी लाइट के माइनस पर लगा दूँगा और ये तार और एक काला तार जो है इसको लगा देंगे हम इसके माइनस पर इन दौनों को कर दिया हमने शोल्डरिंग यहां पर दोस्तों connection हमारी हो चुके हैं तो दोगों यहां पर सबसे पहले एक यह जो काला तारी है दौनों लाइट के लिए माइनस रहेगा और दौनों प्लस हमने लग चुके हैं और यह बैटरी है और यह एक पाइप है अब हमें क्या करना है इसको रखते हैं साइड की यह जो बैटरी है और बैटरी के हम connection करेंगे तो connection कैसे करते हैं तो उससे पहले हम लेंगे एक charging और इस pipe में यहां पर कर देंगे hol तो यहां पर pipe में में मेंने hol कर दिया है और इसकी charging pin को हम सेंदर लगा देंगे और दूस्तों यह जो दूसरा हमास का ऋल है उसमें लगएगा इंडिकेटर अब हमें क्या लेना है कि एक रजिस्टेंस लेनी है और यह ले लेना है जो हमारा इंडिकेटर शुरू कराएगा और रजिस्टेंस को आप किसी भी लेक पर दे सकते हो माइनस पर या पिलस पर तो मैं यहां प्लस तार पर इसकी सोडरिंग कर रहा हूं और इसको कर लेंगे कट और दोस्तों मल्टी मीटर क दो डीजी बीस बोल पर शेट करेंगे और फिर लगाएंगे इसकी बैटरी पर तो यहां पर तीन पॉंट आठ चार दिखा रहा है तो दोस्तों हमारी यहां पर बैटरी फुल चार्ज है अब इसके करते हैं कनेक्शन तो यह बैटरी का माइनस का सिरा है जो काला तार हम यह इन दोनों को एक साथ जोइंट कर देंगे हम जो बैटरी का पिलस वाला सिरा है तो यहां पर हमने लगा दिया पेष्ट और इन दोनों को करते हैं यहां पर हम सोल्डरिंग और सोल्डरिंग करने के बाद में फिर आपके लिए एक वार समझना है कि यह जो माइनस है हमारा य कर सकते हैं इससे कोई फरक नहीं है इस पर भी हमने कर दिया अब तीनों कनेक्शन हमारे बैटरी के हो चुके हैं अब हम क्या करेंगे दोस्तों इसको और जो हमारा पाइप था और इसकी जो पाइप की लंबाई है मैं आपके लिए बता दूँ वह इसकी पांच इंच इसके अंदर डाल सकते हो जादा नहीं डालना है अब इसके हम कनेक्शन करेंगे तो यह जो हमने यहाँ पर एक एक नंबर सिलेप है इसके अंदर मैं एक LED के टांक पर चड़ा दिया इसको ताकि यह शौट नहीं हो अब करते हैं इसके कनेक्शन तो सबसे पहले हमें क्या कर माइनस वाला से लिप रहा है चार्जिंग पिन का और बलव वाले का और इसको प्लुस पर प्लुस और मीनस पर मानेस फूर लगा दिया अब इसकी हम चार्जिंग लगा कर dal कर देखती हैं तो यहां पर चार्जिंग इसमें आ लगा रहा हूं तो यहां पर चार्जिंग दिखा रहा है पांच बोल्ट के करीब चार पांच बोल्ट के करीब चार्जिंग इसके अंदर आरिया सप्लाई अब आपके लिए समझना है कि यह जो काला वाला तार है बैटरी का तो वो चार्जिंग वाली पिन की जो काला तार है इस पर लगा देंगे और ये जो पिलस है ये दोस्तो डारेक्टी बैटरी का है तो ये जो हमने यहाँ पर लगा दिया काले पर काला और जो नारंगी वाला जो हमारा डावड वाला तार था उसको लगा दिया चार्जिंग पिन पर और ये है बैटरी का डारेक्ट पिलस तार अब हमें क्या करना है कि यह जो हमने दोस्तों यह जो पाइप था इसको मैंने थोड़ा हीट सिंग करके गैस पर यह बिल्कुल प्लैन कर दीती और फिर इसकी कटिंग कर लिए यह स्विच इसके अंदर आ चुकी है बढ़िया तरह से आप ऐसे ही करना है आपकी लिए शेम तो मैं यहां पर जो पेलस वाला तार था उसको यहां पर थोड़ा कट कर लिया है मैंने तो इसको कर देते हैं इसकी हम सोल्डरिंग इसके हम सोल्टिंग कर देंगे अब यह जो बाकी हमें तार जो हमारा बचा है इसको दुबारा हमें पाइप में डालना है यह हमें दूसरी शायड को निकालना है इस प्रकार आपके लिए दूस्तों यह समझना है अब जो एक्षर तार है इसको हमने काट लिया है इतना और इ इधर को एक number लिखा हुआ है उस वाले ट्रमीनल पर आपको इसका connection करना है कुछ इस प्रकार से अब दोस्तों क्या करना है हमें कि यहां पर यह जो हमने hall किया है और यह जो हमारी तीन तार थे हमें एक एक तार को इसके अंदर से और हमें इसके बाहर को निकाल देंगे कुछ तो आपको Rafpita की सायता से भी कर सकते हैं और हमारे चेनल पर आप नए ओथा को सब्सक्राइब करें दूद्थ करो प्रैस करते हैं और इन तीनों तारों को हम कर लेंगे हमने यहां पर पहार निकाल लिया है और निकालने के बाद में अब आपके लिए यहां समझना है कि यह जो मैंने मार्क लगाया है इस प्रकार बिल्कुल बीच के में और यहां पर हम इसमें डाल देंगे हलकी सी फैबिकुक ताकि यह बिल्कुल सैट हो जाए अच्छी तरीका से तो यहां पर हम लगा देंगे हलकी हलकी यहां पहली लाइट का यह पिलस तार है जो इधर बाला है यहां निकल आया है हमारा और यह जो माइनस है यह करेंगे हम ground और उसका बिलस यह है दोस्तो तो यहां पर यह जो गृूंड दौनों light का जो माइनस। ताल है काला वारा उसको लगादें잡 in charging पर जो बैटरी का चारज मों बैटरी का भी माइनस ए उसको अब इस से हमें कोई लेना देना नहीं है और को लगा देंगे पर जो बैटरी का चार्ज कोई बेटरी का भी मायद से उसको अभ इससे हम्हें कोई लिना देना नहीं है और एक लाइटका जो हमारा तार है पिलस बाला अभ लाइट का है दोश्तू बाइट को फिल्स का यह तार जो इस वाली light का है उपर वाली light का तो इसको भी कर देंगे हम इस पर भी करती है हमने soldering अब आपके लिए दोस्तों बिल्कुल connection हमारे complete यहां पर हो चुके हैं अब आपके लिए क्या करना है कि इसका जो कैप है इसको आप लगा देना है आराम से बिल्कुल देख लेना है कि इदर भी आउट नहीं हो रहा है यह जब मैंने काठे थे तो जब भी बिल्कुल इसका नाप ले लिया था दोस्तों बिल्कुल ब्रावर और उसको रेगमाल से घिस लिया था और अब इसके उपर डाल देंगे महलकी सी एल पी इधर हमने कर लिया एपैक और दोस्तों इधर के भी कनेक्स हमारे कमपलीट है तो इस पर मैंने टेप लगा लिया और यहां पर लाइट हमादी बनकर हो गई है तयार अब आप यह कहोगे कि दिरिजबाई इसमें आपने सब कुछ तो लगा दिया लेकिन अभी एक प कर लिया इसमें शैट और इसकी फिनीसिंग वीडियो को दोस्तों बहुत ही बढ़िया लग रही है देखनी में तो दोस्तों इसका होजाला हमें दिन में बहुत ही कम लग रहा है तो वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को करो लाइक चैनल क को करो सब्सक्राइब बेल आकन को करो प्रेश